मुस्लिम देश UAE में बना पहला हिंदू मंदिर अब जल्द ही आम लोगों के लिए खुल जाएगा स्वामी नराण मंदिर के खुलने की तारीक कैलान हो चुका है लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है कि क्या UAE के स्वामी नराण मंदिर में मुसल्मानों की एंट्री होगी के नहीं बता दे UAE की राजधानी अबुधावी में पत्थर के बने पहले हिंदू मंदिर का फरवरी की शुरुवात में प्रधान मंची नरींद्र मोदी ने उदगाटन किया था अब इस मंदिर को जनता के लिए पूरी तरह से खोलने का फैसला लिया गया है मंदिर के अधिकारियों के मुताबिक एक मार्च को ये जनता के लिए खुल जाएगा 700 करोड रुपे की लागत से बना ये मंदिर सब्ता में 6 दिन सुमवार को छोड़कर सुबा 9 बजे से रात 8 बजे तक जनता के लिए खुला रहेगा बोचासन वासी शुरी अक्षरपुर्शोत्तम स्वामी नरायन संस्था यारी बाप्स की ओर से इस मंदिर को बनाय गया है 27 एकड में फैला हुआ ये मंदिर हर तरह से आकर्शन का केंद्र है प्रधान मंत्री नरींद्र मोदी ने 14 फरवरी को जब भव्य मंदिर का उध़ाटन किया तो तस्वीरे देखने लाइक थी पूरी दुनिया का ध्यान इस मंदिर पर आकर टिक गया इसमें 5000 से जादा लोगों ने हिस्सा लिया लेकिन क्योंकि ये पहला ऐसा मंदिर है जिसे मुस्लिम देश में इतनी भविता के साथ बनाय गया और ये पहली बार था जब किसी हिंदू मंदिर का मुस्लिम देश में उध़ाटन भारत के प्रधान मंत्री नरेंदर मूदी ने किया ऐसे में सवाल ये कि क्या यहां मुस्लिमों को एंट्री भी दी जाएगी इसका जवाब है कि मंदिर सभी धर्मों की लोगों के लिए खोला जाएगा सनातन धर्म की सबसे बड़ी खुबसूरती यही है कि इसके मंदिर सभी धर्मों के लिए खुले हैं मंदिर के लिए किसी तरह का टिकेट नहीं लगता लेकिन आपको जाने से पहले आप पर रेजिस्ट्रेशन जरूर कराना होगा मंदिर को बनाने में 18,00,000 एटे और 1,80,000 खन मीटर बलुआ पत्थर का इस्तमाल हुआ ये मंदिर आयोध्या के राम मंदिर की तरह नागर शहली के वास्तुकला से बना है बाप सिंदू मंदिर वर्तमान में पूरे खाडी छेतर में सबसे बड़ा है मंदिर की बारी दिवारों का निर्मान भारत से लाए गए बलुआ पत्थर से हुआ जबकि इसमें शान्ती और सद्भाव के दो गुंबत भी बनाए गए है मंदिर के दोनों और गंगा और यमुना का पवित्र जल भेता है जिसे भारत से बड़े कंटेनर में लाए गया ये मंदिर हजारों गुलाबी बलुआ पत्थर और सफेद संग मरमर पर हाथ से नकाशी के जरीय बनाया गया है इसकी शांदार डिजाइनिंग दुनिया का ध्यान खीच रहा है मंदिर के साथ शिखर हैं जो UAE के साथ अमिरात को दिखाता है इसके अलावा खाड़ी देश होने के कारण पत्थरों पर उटो UAE के राश्ट्र पक्षी बाज को भी बनवाया गया है ब्योरो रिपोर्ट भारत तक झाल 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 झाल